कुछ अहम खबरों की बात करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीन दिवसीय America यात्रा के लिए रवाना हो चुके हैं। प्रधानमंत्री मोदी अपने दौरे के दौरान अमेरिकी राष्ट्रपति Joe Biden से द्विपक्षीय वार्ता करेंगे, क्वाड की बैठक में हिस्सा लेंगे। ये बैठक America के डेलावरे में होगी। America के नेतृत्व में क्वाड की बैठक में पीएम मोदी के अलावा ऑस्ट्रेलिया और जापान के प्रधानमंत्री भी हिस्सा लेंगे। पीएम मोदी ऑस्ट्रेलिया और जापान के पीएम के साथ भी द्विपक्षीय बैठक करेंगे। क्वाड बैठक के दौरान मून शॉट कैंसर कार्यक्रम भी होगा। क्वाड शिखर सम्मेलन के दौरान जिन प्रमुख पहलों की घोषणा की जाएगी उनमें कैंसर मूनशॉट कार्यक्रम के पर समूह के चार सदस्य देशों के बीच सहयोग शामिल है। क्वाड शिखर सम्मेलन के दौरान आयोजित होने वाले कैंसर मूनशॉट कार्यक्रम एक प्रमुख प्राथमिकता होगी। प्राथमिकता वैसे प्रमुख ही होती है, प्रियोरिटी। मूनशॉट कार्यक्रम कैंसर के इलाज के सहयोग की दिशा में एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम होगा। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने America दौरे को लेकर पोस्ट भी किया। उन्होंने लिखा कि मैं America के दौरे पर रहूंगा, जहां कई कार्यक्रमों में हिस्सा लूंगा। मैं राष्ट्रपति बाइडेन द्वारा उनके गृहनगर विल्मिंगटन में आयोजित किए जा रहे क्वाड शिखर सम्मेलन में भाग लूंगा। शिखर सम्मेलन में विचार विमर्श की प्रतीक्षा कर रहा हूं। मैं राष्ट्रपति बाइडेन के साथ द्विपक्षीय बैठक भी करूंगा। न्यूयॉर्क में मैं भविष्य के शिखर सम्मेलन में भाग लूंगा। मैं शहर में एक सामुदायिक कार्यक्रम को भी संबोधित करूंगा। इधर कांग्रेस ने आज छत्तीसगढ़ बंद का आह्वान किया है। कवर्धा जिले के लोहारीडीह गांव में हुई घटना को लेकर यह बंद का ऐलान किया गया है। कांग्रेस ने गृह मंत्री के इस्तीफे की मांग की है। इसके अलावा घटना की जांच हाईकोर्ट के सिटिंग जज से कराने की मांग भी कांग्रेस कर रही है। कांग्रेस के नेताओं ने पीड़ित परिवार से मुलाकात भी की। लोहारीडीह में मॉब लिंचिंग का आरोपी जेल में बंद था। बंदी की जेल में मौत हो गई। परिजनों ने पुलिस पर प्रताड़ना के आरोप लगाए थे। कांग्रेसी इस दौरान बाजार बंद कराने भी निकले। कवर्धा कांड के विरोध में कांग्रेस ने बंद बुलाया, छत्तीसगढ़ बंद का आह्वान। हालांकि पूरे छत्तीसगढ़ में इसका अलग अलग असर देखने को मिल रहा है। रायपुर में ज्यादातर जगहों पर मार्केट खुले हुए हैं, दुकानें खुली हुई हैं। थोड़े विरोधाभास भी हैं। चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने इसे समर्थन नहीं दिया है, साहू समाज खुद इसे समर्थन नहीं दे रहा है। इसे लेकर आरोप प्रत्यारोप के दौर भी चल रहे हैं। पूरा मामला कवर्धा के लोहारीडीह में मॉब लिंचिंग के आरोपी की जेल में मौत से जुड़ा हुआ है।
प्रदेश भर में बंद का आह्वान किया है और प्रदेश अध्यक्ष दीपक बैज अपने समर्थकों के साथ निकले हैं रायपुर में बंद का आह्वान करने के लिए। कवर्धा घटना का विरोध कर रहे हैं, बंद का आह्वान पूरे प्रदेश में आप लोग कर रहे हैं।
बिल्कुल, जिस तरह से पूरा कवर्धा जल रहा है, गृह मंत्री का गृह जिला है, उनका विधानसभा क्षेत्र अगर सुरक्षित नहीं है, जो तीन मौतें हुई है उसको रोक सकती थी सरकार, लेकिन सरकार की लापरवाही से, प्रशासन की लापरवाही से मौतें हुई। और जिस तरह से पुलिस की बर्बरता और जिस तरह से पुलिस की लाठी डंडे राड से जिस तरह से आ, मौत नहीं हत्या हुई है, उसके खिलाफ में हत्या का मामला दर्ज होना चाहिए और जो दोषी अधिकारी है उसको सस्पेंड और थाने से हटाने से काम नहीं चलेगा, उस पर कार्रवाई होना चाहिए। इसलिए आज उनके समर्थन में पूरे कांग्रेस पार्टी प्रदेश में आ, लड़ाई लड़ रही है और शांतिपूर्वक बंद का आह्वान कर रहे हैं।
अच्छा, आप लोग रायपुर में बंद का आह्वान करने के लिए निकले, चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने आपके बंद को समर्थन नहीं दिया, इस पर क्या कहेंगे?
क्या फर्क पड़ता है, पूरा जनता का समर्थन है, छत्तीसगढ़ का समर्थन है, इसलिए आज स्वपूर्त बंद है और कहीं ना कहीं जनता का आशीर्वाद हम लोग के साथ।
तो ये थे प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष दीपक बैज जो निकले हैं समर्थन मांगने के लिए, बंद का आह्वान करने के लिए। रायपुर समेत पूरे छत्तीसगढ़ में जो है वो बंद का आह्वान कांग्रेस ने किया है। कैमरामैन मनीष गीते के साथ आकाश शुक्ला, न्यूज़ अठारह रायपुर, छत्तीसगढ़।
और इधर कवर्धा में ही कांग्रेसियों के बंद का विरोध हो रहा है। व्यापारियों का दुकान बंद करने से इनकार और जब जबरन दुकानें बंद करने की कोशिश की गई तो जोरदार बहस हो गई। पुलिस ने हालांकि बीच बचाव करके मामला शांत करवा दिया। जबरन दुकानें बंद करने से व्यापारियों ने इनकार कर दिया है। कांग्रेसियों के बंद का विरोध हो रहा है और ये उस दौरान की तस्वीर है जब कांग्रेसी एक दुकान को, प्रतिष्ठान को बंद कराने पहुंचे थे। उस दौरान जमकर बहस भी हो गई।
कांग्रेस ने पूरे प्रदेश में बंद बुलाया है और कवर्धा में जो व्यापारी संगठनों ने इसका समर्थन नहीं किया। हालांकि कुछ दुकानें आज खुली रही, कुछ दुकानें बंद रही, कुछ कांग्रेसी जो है वो जरूर उनको बंद कराने के लिए पहुंचे थे, लेकिन उनके द्वारा बंद ना करने की बात की। हालांकि कुछ वाद विवाद की स्थिति भी बनी, लेकिन ओवरऑल अगर बात करें तो सुबह से कांग्रेसी बंद कराने के लिए जरूर निकले हुए थे, लेकिन बंद का फिलहाल कवर्धा जिले में जो मिला जुला असर देखने को मिल रहा है। अधिकांश व्यापारी जो अपनी दुकानें खोलने पर अड़े हुए हैं और चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने भी साफ तौर पर कहा है कि उनको बंद का समर्थन नहीं है। तो कुछ जगहों पर वाद विवाद की स्थिति देखी, लेकिन फिलहाल अभी तक जो बंद है वो शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा है।
और सहयोगी मनीष इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर भी जुड़े हुए हैं। आ, मनीष, क्या कुछ अपडेट है? नाराजगी की तस्वीरें, झगड़े की, बहस की तस्वीरें आई हैं। जी
जी बिल्कुल ललित, जिस तरह से कांग्रेसियों ने पहले ऐलान किया था कि इक्कीस तारीख को वो बंद कराएंगे और उसी के बिहाफ में वो सभी यहाँ बंद कराने के लिए निकले हुए थे। सुबह से अलग अलग व्यापारिक संगठनों से उनके द्वारा ये निवेदन करते देखा गया कि अपनी दुकानें आप बंद रखिए। इनमें से कुछ व्यापारियों ने साफ तौर पर मना किया कि इतने शॉर्ट नोटिस पे हम ये दुकानें बंद नहीं कर सकते। इसके अलावा चैम्बर ऑफ कॉमर्स ने भी समर्थन नहीं किया है, उन्होंने साफ तौर पर इसे बंद करने के लिए मना कर दिया। इस बीच उन काफी बहस भी हुई और विवाद बढ़ते देख वहां पर पुलिस जवानों की तैनाती की गई। पुलिस ने दोनों पक्षों को समझाया कि अगर व्यापारी जबरदस्ती बंद नहीं करना चाहते तो आप बंद मत कराइए, जो बंद करना स्वच्छता चाहते हैं उनको बंद कराइए और शांतिपूर्ण तरीके से आ, ये जो बंद है वो उसको चलने दीजिएगा। तो कहीं ना कहीं कांग्रेसी भी इसमें पीछे हटते हुए दिखे, क्योंकि एक के विरोध करने के चलते जो बाकी व्यापारी भी एकत्रित होने लगे थे और उनके द्वारा भी दुकानें खोलने लगे थे। तो कांग्रेसी से पीछे हटते हुए कुछ दुकानों को बिना बंद कराई वापस चले गए। फिलहाल जिले में जो है शांतिपूर्ण तरीके से बंद जो है वो चल रहा है। ललित।
चलिए, धन्यवाद मनीष इस तमाम जानकारी के लिए। इधर ग्वालियर के डबरा में एक टेंट हाउस गोदाम में भीषण आग लग गई। शॉर्ट सर्किट के चलते, शुरुआती जो जानकारी उसके मुताबिक शॉर्ट सर्किट के चलते आग लगी हो सकती है। इस आग में तकरीबन बीस लाख का सामान जलकर खाक होने की बात कही जा रही है। फायर ब्रिगेड ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया है। कोलकाता समिट में मध्य प्रदेश में निवेश को लेकर बड़ी कामयाबी मिली है। प्रदेश में करीब बीस हजार करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव मिले हैं। बिरला समूह उज्जैन के बड़नगर में तीन हजार पांच सौ करोड़ रुपए की लागत से सीमेंट प्लांट लगाएगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने कहा कि विकास के कारवां में सरकार को उद्योगपतियों के साथ बराबरी से चलना होगा। कोलकाता समिट में खाद्य प्रसंस्करण, रसायन, सीमेंट, स्टील, प्लास्टिक, नवकरणीय ऊर्जा समेत विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग क्षेत्रों से उन्नीस हजार दो सौ सत्तर करोड़ रुपए के निवेश के प्रस्ताव मिले हैं। इनके जरिए नौ हजार चार सौ पचास लोगों को रोजगार मिल सकता है। खबर बलौदा बाजार से, जहां चाकूबाजी में एक युवक की मौत हो गई। युवक के पड़ोसी पर ही चाकू मारने के आरोप लगे हैं। इलाज के लिए अस्पताल में युवक को भर्ती करवाया गया, लेकिन जान नहीं बच पाई। इलाज के दौरान अस्पताल में इसने दम तोड़ दिया। वारदात के बाद आरोपी फरार है, इसकी तलाश की जा रही है। बलौदा बाजार के लवन का ये पूरा मामला है चाकूबाजी का।
इधर राजनांदगांव में दो बाइक आपस में टकरा गईं और एक युवक की मौके पर मौत हो गई, जबकि दो घायल हो गए। दोनों जो युवक घायल हैं उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है। उन्हें मेडिकल कॉलेज रेफर कर दिया गया है। खैरागढ़ थाना क्षेत्र में ये हादसा हुआ। इधर मनेन्द्रगढ़ में लेखपाल के घर ए सी बी की टीम पहुंची है। एंटी करप्शन ब्यूरो ने दबिश दी है। लेखपाल के घर से अठारह लाख रुपए बरामद हुए हैं। करोड़ों की अचल संपत्ति के दस्तावेज मिले हैं। सत्येंद्र सिन्हा इनका नाम है, बाबू भी आप इन्हें कहते हैं। सत्येंद्र सिन्हा इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। ए सी बी ने रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया। ऐसे अधिक संपत्ति की अब जांच चल रही है। मनेन्द्रगढ़ जनपद पंचायत का यह पूरा मामला है। इधर मुंगेली में सी एम स्कूल जतन योजना में गड़बड़ी की बात सामने आई है। तीन एस डी ओ, आठ सब इंजीनियर को नोटिस जारी किया गया है। आरोपी ठेकेदार से रिकवरी करने के भी आदेश दिए गए हैं। सी एम जतन योजना के तहत पच्चीस स्कूलों में गड़बड़ी की बात सामने आई है। कांग्रेस की सरकार में इस योजना में गड़बड़ी हुई थी। कलेक्टर के निर्देश पर जांच हुई, जांच में यह खुलासा हुआ।
उसमें गड़बड़ियाँ पाई है कि काम अपेक्षाकृत खराब स्तर का हुआ है, जिसपे हम लोगों ने पूरी रिपोर्टिंग कर ली है और सभी के विरुद्ध में शोकॉज नोटिस जारी किया गया है। साथ ही साथ लाखों रुपए की रिकवरी भी हम लोग जो है निकालने वाले हैं, उसकी भी हमारी प्रक्रिया पूर्ण हो गई है। माननीय मुख्यमंत्री जी के भी स्पष्ट निर्देश है कि स्कूल जतन योजना में किसी प्रकार की ढिलाई बर्दाश्त नहीं की जाएगी और जिले में इसको बहुत गंभीरतापूर्वक निष्कासन कराने के लिए कार्य किया गया है। लेकिन इसके बावजूद भी जिन लोगों ने गलतियाँ की थी उनको बख्शा नहीं जाएगा, उनको आ, हम जो है we will take them to task और इंश्योर करेंगे कि उनको इसकी सजा मिले।
केशकाल घाटी और शहर की जर्जर सड़क को लेकर राजनीति गरमाने लगी है। इस मुद्दे को लेकर कांग्रेस जन आंदोलन शुरू करने जा रही है। जर्जर सड़कों को लेकर केशकाल के टाटामारी में कांग्रेस ने एक बैठक की। बैठक के बाद पूर्व मंत्री मोहन मरकाम ने चौबीस सितंबर से आंदोलन की घोषणा की है। मोहन मरकाम ने केशकाल विधायक नीलकंठ टेकाम पर निशाना साधा। दूसरी तरफ नीलकंठ टेकाम कांग्रेस के पूर्व विधायक पर दस साल तक कोई काम न करने का आरोप लगा रहे हैं।
की लाइफलाइन केशकाल घाटी और केशकाल शहर बद से बदतर स्थिति है। यहाँ बड़े बड़े गड्ढे बने हैं। आम जनता को राहत देने के लिए एन एच थर्टी का नवीनीकरण क, क, जो केंद्र में सरकार बैठी है और छत्तीसगढ़ में सरकार डबल इंजन की सरकार, भारतीय जनता पार्टी की सरकार कुछ नहीं कर पा रही। इसी के विरोध में हम लोग जन आंदोलन चौबीस तारीख से शुरुआत कर रहे हैं, जिसमें हजारों की संख्या यहाँ इकट्ठा होगी और जनता की राहत हम कैसे मिले उसके लिए हम कांग्रेस पार्टी हमेशा लड़ती रही है।
जब भी कोई काम स्वीकृत हो जाता है और उसकी जानकारी रहती है तो ये एक ढकोसला करने के लिए, एक जनता के सामने अपना एक ऐसा चेहरा पेश करने के लिए कि हमारे द्वारा किए गए प्रदर्शन की वजह से काम होने वाला है, उसी तारतम्य में ये चौबीस तारीख का भी आ, उनका आयोजन होने जा रहा है। और इस बात को सभी लोग जानते हैं कि घाट का जो नए सिरे से रिनोवेशन कराने का काम और शहर के अंदर जो सड़क की हालात है उसको मरम्मत कराने का काम की स्वीकृति हो चुकी है।
कोरबा में बारह घंटे के बाद चक्का जाम खत्म हो गया। पोड़ी उपरोड़ा ब्लॉक के तीन पंचायतों के ग्रामीणों ने चक्का जाम किया था। एस डी एम के आश्वासन के बाद आंदोलनकारी मान गए। सड़क, बिजली, पानी ऐसी पांच सूत्रीय मांगों को लेकर सड़क पर धरने पर ग्रामीण बैठ गए थे। आश्वासन मिला समस्याओं के निराकरण का, ये मान गए। जबलपुर में गर्ल्स हॉस्टल में सांप निकलने से हड़कंप मच गया। हॉस्टल की मेस में सात फीट लंबा सांप छिपकर बैठा था। इस दौरान सांप दिखने के बाद वहां मौजूद लोगों में हड़कंप मच गया। आनन फानन में स्नैक कैचर को बुलाया गया। कड़ी मशक्कत के बाद इस सांप को पकड़ा गया और फिर सुरक्षित इसे ले जाकर जंगल में छोड़ दिया गया।